Hello students, S N professional classes से मैं अहमद गुप्ता आज आपके लिए लेके आऊँ सीसीएस यूनिवर्सिटी का 2018 में जो Auditing का एग्जामिनेशन हुआ था उसका नेक्स्ट पार्ट। इससे पहले भी पार्ट हम अपने चैनल पर ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं और साथ ही साथ हमारे चैनल पर आपको अन्य सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट में महत्वपूर्ण क्वेश्चन और प्रीवियस ईयर पेपर भी मिल जाएंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है बेटा, लेखा परीक्षक एक प्रहरी है, यह निम्न मुद्दे में कहा गया। किस केस में कहा गया? An auditor is a watch dog. तो स्टूडेंट्स बड़ा ही फेमस केस है, इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है किंगस्टन कॉटन मिल्स लिमिटेड का केस। तो स्टूडेंट्स एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है इस केस से संबंधित कि ये जो निर्णय दिया गया, ये जो निर्णय दिया गया, इस निर्णय को देने वाले जज का क्या नाम था? तो स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे, जज का नाम था Lord Justice Lopes. Lord Justice Lopes. कब आया था ये केस? अठारह सौ छियानवे में। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अंकेक्षण की प्रक्रिया का अंग नहीं है? निम्नलिखित में से कौन अंकेक्षण की प्रक्रिया का अंग नहीं है? प्रमाणकों का परीक्षण, संस्था के अधिकारियों एवं कर्मचारियों के से कुछ स्पष्टीकरण मांगना, चिट्ठा एवं लाभालाभ खाता तैयार करना या अंकेक्षण प्रतिवेदन तैयार करना। तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है चिट्ठा एवं लाभालाभ खाता तैयार करना। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के अंकेक्षण में संस्था की योजनाओं एवं नीतियों का विस्तृत परीक्षण किया जाता है? तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है प्रबंध अंकेक्षण, मैनेजमेंट ऑडिट के अंतर्गत ही काम किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? हमारे को बताना है कौन सा कथन सत्य है। अंकेक्षण सभी व्यावसायिक संस्थानों के लिए अनिवार्य है, या अंकेक्षण खातों की पूर्णता और सत्यता को आश्वस्त करता है, अंकेक्षण खातों की सत्यता की गारंटी देता है, अंकेक्षण खातों की सत्यता की गारंटी नहीं देता। तो ध्यान रखेंगे बेटा, अंकेक्षण खातों की सत्यता की गारंटी नहीं देता और वो अपनी केवल ट्रू एंड फेयर रिपोर्ट्स प्रस्तुत करते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, एक लिखित योजना जिसमें किसी अंकेक्षण विशेष से संबंधित विस्तृत विवरण रहता है क्या कहलाता है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है बेटा अंकेक्षण कार्यक्रम, audit programme. Option number B इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंतरिक निरीक्षण एक हिस्सा है। आंतरिक निरीक्षण किसका हिस्सा है? तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आंतरिक नियंत्रण का। सॉरी, क्वेश्चन था हमारा आंतरिक निरीक्षण। आंतरिक निरीक्षण internal check is an part of internal control, आंतरिक नियंत्रण का ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, स्थायी संपत्तियों के मूल्यांकन का सामान्यतः स्वीकृत आधार क्या है? स्थायी संपत्तियों के मूल्यांकन का सामान्य स्वीकृत आधार क्या है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है बेटा ह्रास घटा घटाकर ऐतिहासिक लागत, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंतरिक अंकेक्षण के कार्य क्षेत्र का निर्धारण किया जाता है। आंतरिक अंकेक्षण के कार्य का निर्धारण किया जाता है किसके द्वारा किया जाता है? तो ये जो निर्धारण किया जाता है वो प्रबंधकों के द्वारा किया जाता है। किसका? आंतरिक अंकेक्षण के कार्य कार्य क्षेत्र का निर्धारण प्रबंधकों के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, क्या प्रबंधन बाह्य अंकेक्षक के कार्य क्षेत्र को सीमित कर सकता है? तो ध्यान रखेंगे जो प्रबंधन है वो बाह्य अंकेक्षक के कार्य को सीमित नहीं कर सकता। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कंपनी के प्रबंधक को देय पारिश्रमिक की अधिकतम शुद्ध लाभ का प्रतिशत है। दस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत या पाँच प्रतिशत। तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है पाँच प्रतिशत। ये ध्यान रखेंगे बेटा, एक कंपनी जिसमें एक मैनेजिंग डायरेक्टर है जो कि होल टाइम डायरेक्टर है या मैनेजर है, उसको कंपनी के लाभ का, शुद्ध लाभ का पाँच प्रतिशत रेमुनरेशन मिलेगा। यदि एक कंपनी में एक से अधिक मैनेजिंग डायरेक्टर है, होल टाइम डायरेक्टर है, मैनेजर है, तो उसे कंपनी के शुद्ध लाभ का दस प्रतिशत रेमुनरेशन दिया जा सकता है। और जो ओवरऑल लिमिट है मैनेजरल रेमुनरेशन के लिए वो कंपनी के प्रॉफिट का मैक्सिमम ग्यारह प्रतिशत तक दिया जा सकता है। तो चलिए स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन के हिसाब से, दिए हुए ऑप्शन के हिसाब से इसका ये मान के चलेंगे कि ये कह रहा है कि एक मैनेजिंग, वन मैनेजिंग डायरेक्टर जो कि होल टाइम डायरेक्टर या मैनेजर है, उसको जो कंपनी के शुद्ध लाभ का वो मैक्सिमम पाँच प्रतिशत रेमुनरेशन दिया जा सकता है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्यपत्रकों की चालू फाइल में सामान्यतः होना चाहिए। कार्यपत्रों की चालू फाइल में सामान्यतः होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है वित्तीय पत्रों की छाया प्रति, यानी कि फोटोकॉपी उनकी डॉक्यूमेंट की होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। अब बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मद, निम्नलिखित में से कौन सा मद कैश बुक और पासबुक के अनुसार बैंक बैलेंस के बीच अंतर का होना होने का कारण नहीं है। तो इसके अंदर ऑप्शन दिए गए हैं आपको, कैश बुक में कॉन्ट्रा एंट्री ना होना, यही इसका करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बेटा, क्या कह रहा है कि निम्नलिखित पत्रों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित पत्रों पर विचार कीजिए, अंकेक्षक रिपोर्ट, अंकेक्षण नोटबुक, अंकेक्षण कार्यक्रम और अंकेक्षण फाइल। अंकेक्षक इन पत्र, इन प्रपत्रों को जिस अनुक्रम में तैयार करता है वह अनुक्रम क्या है? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इनका क्रम बताना है कि सबसे पहले कौन सी रिपोर्ट बनाई जाती है, फिर उसके बाद कौन सा प्रोग्राम, फिर उसके बाद क्या, फिर उसके बाद क्या, इनको सही क्रम में अरेंज करना है। तो ध्यान रखेंगे बेटा, सबसे पहले अंकेक्षण कार्यक्रम तैयार किया जाता है, फिर उसके बाद अंकेक्षण नोटबुक तैयार की जाती है, उसके बाद अंकेक्षण की फाइल बनाई जाती है और उसके बाद अंकेक्षण की रिपोर्ट लगाई जाती है। अर्थात ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? सबसे पहले ऑडिट प्रोग्राम होगा, फिर ऑडिट नोटबुक होगी, फिर ऑडिट फाइल तैयार होगी और फिर सबसे लास्ट में ऑडिट रिपोर्ट लगेगी। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवसाय का ज्ञान हासिल करने का एक अच्छा स्रोत है विगत वर्ष के लेखा परीक्षा और डैश और अंत संबंध फाइल। तो हमारे को बताना है the previous years audit dash and other relevant file is a good source to acquire the knowledge of business. टिप्पणी, कार्यकारी दस्तावेज, योजना या प्रकाशन। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है कार्यकारी दस्तावेज। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैर व्यापारिक संस्थाएँ तैयार करती है। गैर व्यापारिक संस्थाएँ किसे तैयार करती है? तो ध्यान रखेंगे गैर व्यावसायिक संस्थाएँ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट को तैयार करती है, यानी कि आय व्यय खाता इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि कंपनी अंकेक्षक रिपोर्ट आदेश प्रभावी हुआ। क्या कह रहा है कि companies order is effective from, कब से इफेक्टिव हुआ, कब से आया ऑडिटर्स रिपोर्ट्स? तो ये आया था 1 जुलाई 2003 से। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपनी अधिनियम ने रुपए डैश या अधिक की पेड अप शेयर पूंजी वाली कंपनियों के लिए एक पूर्णकालिक सचिव द्वारा सचिवीय लेखा परीक्षण कराना अनिवार्य कर दिया है। तो वो कितनी राशि है? तो ध्यान रखेंगे ये 5 करोड़ है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, शेयर के सामान्य मूल्य से अधिक प्राप्त अतिरिक्त मूल्य क्रेडिट किया जाना चाहिए। क्या कह रहा है कि शेयर के सामान्य मूल्य से अधिक प्राप्त अतिरिक्त मूल्य किस खाते में क्रेडिट किया जाना चाहिए? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट में। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, टैक्स ऑडिट परीक्षण को वित्त वित्तीय रिकॉर्ड के सत्यापन के रूप में देखा जाता है ताकि इसके प्रावधान के तहत कर योग्य लाभों की सत्यता सुनिश्चित की जा सकती है। किस अधिनियम के अनुसार? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आयकर अधिनियम। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। टैक्स ऑडिट में भी define at the verification of the financial records to ascertain the correctness of the taxable profit as per the provision of the income tax act. और इनकम टैक्स एक्ट कौन सा है? इनकम टैक्स एक्ट 1961 है जो वर्तमान में चलन में है। और ये कब से प्रभावी हुआ था? 1 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ से हुआ था। और फाइनेंस ईयर वाइज इसमें टाइम टू टाइम चेंजेस आते रहते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, एक कंपनी शोध्य पूर्वाधिकारी अंश शेयर इस अवधि से अधिक के लिए जारी नहीं कर सकती। एक company can not issue redeemable preference shares for a period exceeding, तो हमारे को पीरियड बताना है कितने समय से अधिक के लिए, तो ध्यान रखेंगे 20 वर्ष से अधिक के लिए रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर को जारी नहीं किया जा सकता, यानी कि मैक्सिमम 20 साल के लिए किया जा सकता है, 20 साल से अधिक के अवधि के लिए नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, कंपनी अधिनियम 1956 की धारा 100 किससे संबंधित है? हालांकि ये अब वर्तमान में कंपनी एक्ट 2013 लागू है तो इसका कोई औचित्य नहीं है, लेकिन उस साल जब पूछा गया था तो उसके अकॉर्डिंगली ध्यान रखेंगे। कंपनी अधिनियम 1956 की धारा 100 अंश पूंजी में कमी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है बेटा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूंजीगत लाभों में से लाभांश बांटा जा सकता है। क्या कह रहा है? पूंजीगत लाभों में से लाभांश बांटा जा सकता है। तो इसके ऑप्शन पढ़ लेते हैं एक बार, ऑप्शन दिए गए हैं बेटा। लाभांश देने के बाद भी कंपनी अपने ऋणों के भुगतान के लिए सक्षम है, अंतर नियमों द्वारा अनुमति नहीं है, पूंजीगत लाभ वास्तव में वसूल नहीं हुए और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, लाभांश देने के बाद भी कंपनी अपने ऋणों के भुगतान के लिए सक्षम है।
तो पूंजीगत लाभों में से लाभांश बांटा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कंपनी अधिनियम की धारा एक सौ अट्ठानवे के अनुसार अधिकतम प्रबंधकीय पारिश्रमिक शुद्ध लाभों के कितने प्रतिशत तक होना चाहिए? क्या कह रहा है? What is the maximum limit of the managerial remuneration according to section 198 of the company act. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो मैक्सिमम कितना, मैक्सिमम 11% है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, अंकेक्षण नोटबुक एक ऐसी हस्तलिखित व सजिल्द पुस्तिका है जिसमें एक ऐसे महत्वपूर्ण तथ्य और सूचनाएं लिखी जाती हैं जो अंकेक्षण में सहायक होती है। यह कथन किसका है? तो डायरेक्ट क्वेश्चन है ये, क्या कह रहा है कि the audit notebook is a handbook written book containing the information helpful in audit work. This statement was given by whom. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Howard Stettler. Option number D इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, परीक्षण जांच के कारण तीसरे पक्ष को हानि होने पर क्या होगा, कौन उत्तरदायी होगा? तो ध्यान रखेंगे, परीक्षण जांच के कारण तीसरे पक्ष को हानि होने पर अंकेक्षक उत्तरदायी होगा। तो स्टूडेंट्स ये हमारा 2018 के सभी 100 के 100 महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। यदि आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े तो चैनल से जरूर जुड़े और साथ ही साथ अपने इस वीडियो को अपने अन्य मित्रों के साथ भी जरूर शेयर करें। Best of luck for your examination. Bye bye students. और एक विशेष सूचना कि स्टूडेंट्स, आपने यदि हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट को नहीं देखा तो प्लेलिस्ट को जरूर देख लें। वहाँ पे आपको अन्य महत्वपूर्ण सब्जेक्ट आपके जो भी हैं बीकॉम में, उनसे संबंधित भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हमने अपलोड किए हैं, आप उनको भी जरूर चेक कर लें।